हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आज हम बात करेंगे एक ऐसी एक्ट्रेस की जिस जो गुमनामी के अंधेरे में खो चुकी हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नाइनटीन नाइंटी वन में फिल्म आशिकी से Bollywood में लॉन्च हुई अनु अग्रवाल की। आशिकी में जब वो लॉन्च हुई थी तो लम, बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेस के तौर पे उनकी गिनती हुई थी। मॉडल जैसी वो दिखती थी, सांवली लंबी सी खूबसूरत सी अनु को बहुत सारे लोगों ने पसंद किया था। अनु अग्रवाल का देखा जाए तो आशिकी के बाद से किसी और फिल्म में इतना जलवा नहीं रहा। बहुत सारी फिल्में की और ये ऐसी फिल्में थी जो आई और चली भी गई और अनु अग्रवाल जो है बस वन फिल्म वंडर बनकर रह गई। अनु अग्रवाल के बारे में हम आपको बताएं कि उनकी गिनती जो है उस दौरान वो मॉडलिंग वगैरह करने लगी और जब उनको फिल्मों में काम नहीं मिला तो मॉडलिंग करने लगी, फैशन शोज में वो नजर आई, साथ साथ अपने लिए वो फिल्मों में बहुत सारे विकल्प भी तलाशती रही। इसी दौरान नाइनटीन नाइंटी नाइन में अनु के साथ एक ऐसा हादसा हुआ जिसने उनकी जिंदगी को एक अलग ही मोड़ दे दिया। जी हाँ, एक एक रात पार्टी से आते वक्त उनकी कार का एक्सीडेंट हो गया और उस एक्सीडेंट में अनु अग्रवाल बुरी तरह से घायल हो गई। उनको कई घंटे तक वो सड़क पे पड़ी रही। एक अनजान शख्स ने उनको देखा और फिर मुंबई के एक अस्पताल में पहुंचाया। उसके बाद उनको ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में भर्ती किया गया और उनतीस दिन तक वो बेहोश रही। जब उन्हें होश आया तो वो अपनी याददाश्त खो चुकी थी। बिल्कुल ये फिल्मी कहानी की तरह है, बिल्कुल एक Bollywood की एक एक्ट्रेस के साथ ऐसा हुआ, वो अपनी याददाश्त खो चुकी थी। इसके बाद वो मुंगेर के योगा सेंटर गई जहां बहुत दिनों तक उन्होंने योग साधना की और उसके बाद धीरे-धीरे उनकी मेमोरी जो है वो वापस आने लगी। लेकिन जब तक अनु पूरी तरह से ठीक हुई, कह सकते हैं कि सब कुछ खत्म हो चुका था, Bollywood में उनके कॉन्टैक्ट्स खत्म हो चुके थे और आ, कह सकते थे कि एक बार फिर से नए सिरे से उनको Bollywood में अपनी जगह बनानी पड़ती। ऐसे में उन्होंने Bollywood में मतलब काम करना बिल्कुल सोचा ही नहीं और अध्यात्म की तरफ ही वो जुड़ी रही। आज भी वो मुंगेर के योगा सेंटर से जुड़ी हुई हैं। दो हज़ार पंद्रह में उन्होंने अपनी एक किताब लिखी थी अनयूजुअल, जिसमें उन्होंने अपने एक्सीडेंट, अपनी पूरी लाइफ के बारे में लिखा कि उनके साथ क्या क्या हुआ। अनु अग्रवाल की इस किताब का इनॉग्रेशन जो है महेश भट्ट ने किया था और हाल में ही आशिकी फिल्म का रीयूनियन हुआ था। जी हाँ, आशिकी वन और आशिकी टू के सभी सितारों ने एक साथ पार्टी की थी, जिसमें फिल्म के से मशहूर हुए सिंगर्स भी आए थे, फिल्म के एक्टर एक्ट्रेसेस आए थे, श्रद्धा कपूर आई थी, आदित्य रॉय कपूर आए थे और वहाँ अनु अग्रवाल भी आई थी और उनकी तस्वीरें जो है सोशल मीडिया पे देखी गई थी। आमतौर पे अनु अग्रवाल जो है Bollywood से अब पूरी तरह से कट चुकी हैं, न तो Bollywood की किसी फिल्मों में नजर आती हैं, ना ही वो किसी पार्टी में ज्यादा दिखती हैं। आपको ये भी बता दें कि अनु का चेहरा बहुत ज्यादा बदल चुका है। वो इतनी बदल चुकी हैं कि फिल्म आशिकी में जिस जिसने भी उनको देखा है वो अगर आज की अनु को देखेगा तो बिल्कुल चौंक जाएगा। अनु के बर्थडे पर हमारी तरफ से उन्हें ढेर सारी शुभकामनाएं।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें।
ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E twenty four पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E twenty four.